वेरी गुड मॉर्निंग टू अलोफी दोस्तों स्वागे थे आप सभी का एजुकेशन केट सिक्स में रुख करते हैं बिहार की तरफ बिहार सरकार ने एक और नई अपडेट दी है कुछ नई वेकेंसी के ये वेकेंसी दो है दोस्तों आपको परियावरन और जलवायू परि सिक्रिती मिल चुकी है लेकिन इसके वेकेंसी आने में अभी बिलंबता हो सकती है उसके पीछे कारण बताऊंगा कौन-कौन से चात्रे इस पोस्ट को आविधन कर सकेंगे और क्या eligibility criteria होगी यहां पर salary scale क्या रखा गया यानि कि बेतनमान कितना मिलेगा आपको यहां पर इन और आप हमारा टेलीáchरराम आपको लिंक दीए अपडेट क na जरीर जरी जो है सचारे वीडियो लिंक और उसके पीडियिये आपको साजा किया जाते है तो चली इनपडेट पर चलते हैं तो आपको बदा दें दोस्तों कि यह जो वेकैंसी है विहासरकार के तरफ से निकाली है जो कि परियावरन और जल्वायू परिवर्दन विवाग की तरफ से अपडेट किया गया है विसाय क्या है यहाँ पर तो मुंगेर जिला में वाने की महाविद्याले में इस्थाई स्थापना के तहर पठन पठन कार्य यहां सुचारू संचालन है तो विभीन कोटी के कुल 204 पठन का स्रिजन स्विकृति के संबंद में यह लेटर जारी किया गया है अब आपको बता दे दोस्तों कि यह जो है महाविद्याले की स्थापना करने की चर्चा हो रही है सबसे पहले तो जहां पर कृषी प्रधान राज्य है भिहार और कृषी वाने की और कास्ट आध स्थारित उद्यूक की संबंदित यह वर्ड यूज किया गया है जो कि यहां पर स्थापना की संभावनाएं दृष्टिपत से किसानों विद्यारतियों और गैर सरकारी संगठन की सदस्यों के लिए यह अपडेट किया गया है दोस्तों जहां पर इनकी नौक्रिया लग सक है। और सरकारी सेवोकों को वानेकी के च्छेतर में प्रसिक्षन दिया जाना आवश्चेक हैं। तो इस से मुंगेर जिला में वानेकी महाविद्याले की स्थापना किये जाने का निर्णे जो है राजी सिर्कर के द्वारा किया गया है यनि ये जो कृशी प्रधान तरह है वहां पर वानिकी महाविद्याले भी इस्थापित किया जाए ऐसा मुंगेर जिला में अबडेट दिया गया इस महाविद्याले की संचालन के लिए वानिकी तथा वन उत्पादो के बेहतर उप्यों के लिए आवश्यक सूध कार्य किये जा सकेंगे चुकि देखें बिहार में ज्यादा वन है नहीं वन अब बचा नहीं है वन अचादित जो हमारा छेतर है बहुत कम है पूरे देश बर में देखा जा तो सबसे कम है तो उसके उपर जो सूध कार्य किया जा सके इसको लेकर यहाँ पर यह स्थापनक करने का फैसला किया गया है तो इस वानेकी महाविद्याले को मुंगेर में स्थापित किया जाएगा साथ ही साथ वानेकी छेतर में विशेश कर ग्रामेट छेतरों में रोजगार की संभावनाय बढ़ेंगी वानेकी महाविद्धाले में वानेकी सम्मन्दित विश्वो के पठन-पाठन के इस छेत्र में कारेबल विक्सित किया जा सकेगा जिसे की राजिकी सरकार जो राजिकी आर्तविवस्था हैं वो भी शुध्र हो सकेगे अब यहां पे जो है इस विशह पे जो चर्चा किया गया है कि महाविद्याले खुलने से तो जाहिर सी बाते किसी भी छेत्र का डवलप्मेंट होई जाता है तो यहां का जो हुई अर्थवेवस्ता है इस छेत्र का वो सुद्रेगा इस महाविद्याले के संचालन से विद्या अब यहां पे जो है परियावरन और जलवायू परिवर्तन विभाग की तरफ से संकल्प संख्या इतना द्वारा मुंगेर जिला में वानेकी महाविध्याले की स्थापना कर नेड़ने ले लिया गया है जिसके भवन का निर्मान बिहार क्रिशी विद्ध्याले साबौर है न महाविध्याले परियावरन और जलवायू परिवर्तन विभाग बिहार को म overse войs भी शर्जिद्ध्यान होगी निया क्वालेली का trail विभाग जैसंसे जुड़ी हुई रहेंगी जो की अपड़ेट यहां पर केदिया गया है अब यहां पे उपरोग द्रिष्टिक पत्थ के इस्थाई स्थापना की गई है इसके तहित मुंगेर जिला में अधी स्थापित वानिकी महाविद्याले में पठन पाठन का कारे भी सुचारु संचालन हेतु विभिन कोटी के लिए यहां पे कुल 204 पदों का स्रिजन की प् पदों का विवरन दिया गया है 204 है कुल पद यहां पे जिनके लिए सेक्षणिक पद भी है और कुछ 11 सेक्षणिक पद भी है अब जो सेक्षणिक पद है उसमें प्रोफेशर यानि की दीन की वेकिंसी है और बेतन लेबल जो है 14 का है यानि कि लगबग 2.5 लाग से उपर का जो है सेलरी आपको यहां से मिल सकेगा पद की संख्या एक है प्रोफेशर बेतन इस्तर 14 इनका भी जो है पद का संख्या जो है बारा है लेकिन सेलरी वही 2.5 लग के आसपास बनेगी असोसीएट प्रोफेशर का वेकिंसी है जो की सेलरी इसके लिए यहां पे 13 एक और यह 24 पोश्ट है यहां पे दिये गए असिस्टेंट प्रोफेशर का पोश्ट है जो की 15 इस आसपास नेग सेलरी होगी यहां पे 36 सीठ और असिस्टेंट लिड्रेरियन का पोश्ट होगा जो कि वित-विभाग सहहमती और यहां पे निर्धारित किया जाये जेगा जिसकी संखिया एं यह तो यह पाँ तरह के ऐसे पोश्ट जो की दोस्तों संख्या यह मैंना जों और निकाले किया अब यहांपर पुलपढ़ों की संख्या जो है यह 74 अब आगली सुद्ध के स्कालर से श्रीक्ष में यहां कि यहां पर फॉर्म मैनेजर की बात करें तो लेबल 6 के तहट इनकी सैलरी और इनका आठ सीट है यानि कि 35-40 अर इनका सेलरी होगा टेक्निकल असेस्टेंट की सैलरी यहां पर 207 है और यहां पर 20 पदों की वेकेंसी होगी तो इनका भी सालरी स्केल पकरीब 50,000 के आसपास 55,000 और यह अलावेंस आपको अलग से मिलेगा तो यह इस्थाइप रहें लिपिक यानि की यहां पर दोस्तों यहां पर जो कि इसतर लेबल दो है यहां पर और 12 पदों की संख्या यहां पर उच्वर्गी लिपिक की बात करें लेबल 4 के तहद 6 पोस्ट है प्रधान लिपिक की ब की बात करें तो चार प्दों की यहाँ पर अबधीट दोस्तों जहाँ पर आपका जो ए मैं डिए अगया और नतर दो चार है यानि की सैलरी आपकी यहां पे भी 40-45,000 की होगी या 35,000 तक ही होगी और 10 सीट है यहां पे परस्नल असिस्टेंट की बात करें तो दोस्तो बेतनिस्तर 6 लेबल का है यहां भी आपका 50-55,000 का सैलरी होगा दो ही सीट है फोटोग्राफर, वीडियोग्राफर का पोश्ट है बेतनिस्तर 6 लेबल का होगा फिल्ड ओबरसियर का पोश्ट है दोस्तों जो की इंजीनियर का यह पोश्ट होता है और लैब असिस्टेंट का पोश्ट है दोस्तों जो की वीतविभागी तैय करेगी और फोरेस्ट सुपर से यहां पर तुके निकाला जाती है ओर 6 दिया गया वहां पर संक्या जादा हो सकती मिला के यहां पर 401 ऑप यहां यहां पे जो है इसके लिए फंड भी जारी कर दिया जा चुका है वित्विवाग की तरफ से और यहां पे यथा संभव जो कहा गया है कि इन पदों पर सबसे पहले रिक्टूट्मेंट लिया जाएगा इसको छोड़कर सेश पदों के लिए कुल वियार्सिक बयाय जो है यतन के तहत ही अपना संचालन करेगी विस्विद्धाले जो भी कारे होगा इसका भवन निर्मान होगा इसके बाद इन लोगों के रिक्रूट्मेंट होगी तो इसके संचालन है तो पाठेकर्म यानि कि जो भी स्लेबस होगा वो बिलकुल आपके इस नातक इस्तर का होगा और यानि कि मास्टर डिग्री होगा जिनके पस डिप्लूमा है या शॉट्टम कूर्स है जैसे की लैब अटेंडेंट का हो गया या फिर आपका कंप्यूटर का हो गया तथा इत्यादी आइसी एयर के द्वारा अनुमोदित होंगे और परियावरन और जलवायू परिवर्तन shiakiakiakiakiakiakiakiakiakiaki AppleWenej Bihar कीjakवित इत्याद इत्याद के सची जो आपना सीगने़ Church और दे दिया है कि यह जो है कारे आगे बढ़ाया जया और इन पहली के प्रक्रियावर्या क negativity अ Profitल मैं तो अभी कहूंगा यहां पर बिहार upcoming vacancy है इन विभागों को लेकर लेकर लेकिन जो भी बिहार में vacancies आ रही है उसकी update भी हम लगतार आप तक पहुचा रहे हैं तो ऐसे वीडियो के लगतार आप हमरे साथ जुड़े रहे हैं जैहन धन्यवाद